हेलो दोस्तो आज मैं एक डिफरेंट रेसिपी लेकर आई हो जो कि जीरो ओयल है और यह एक प्रॉपर मिल है यानि कि आप इसे लंच में बना करके खा सकते क्योंकि यह जीरो ओयल के बनी है और बहुत ही हल्दी रेसिपी है यह एक तरकिश रेसिपी है जिसे दोलमा बोलते हैं बनाना उतना ही आसान है सिर्फ कुछ चीजों से यह रेसिपी ढटपट से बन कर तायार हो जाती है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मैं हूँ पिंकी और आपका मेरे किचिन में स्वागत है दोलमा की रेसिपी बनाने लिखी को सिर्फ कट कर रो या फिर ऐसे जैसे मैं कर रही हो हूँ ये देखे है लेकिन एक उपर वाले पोर्षं को फेकिए नहीं रख किये और अब इस के बीच वाले पोर्षं को की इस तरीके से चट करते निकाल लेंगे ऐसे के ये देखी या फिर दूसरे कैप्सिकम को दूसरे तरीके से भी कट करके देख लेते हैं सिर्फ बीच वारे पोशन को कट करते हैं इस तरीके से और इसे भी निकाल लेते हैं अब ये भी निकल गया है तो तीसरे वाले को भी सेम तरीके से निकाल लेंगे तीनों कैपसिकम एंपटी है अब इसे एक तरफ रख देंगे और ये है राइस जिसे मैंने सोख करके रख लिया था ये आधा का प्राइस है आप अपने पसंद की कोई भी राइस ले सकते हैं अब इसमें डाल देंगे बन चॉप्ट किया हुआ अनियान यानि कि प्याज और अब इसमें डाल देंगे वन टेबल इस्पून टोमैटो पेस्ट तीखा करने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स आप इसके जगह पे पेपर पेस्ट यानि की रेड चिली का पेस्ट डाल सकते हैं और अब इसमें जाएगा नमक स्वाद के अनुसार रोजमेरी हफ्स डाल रही हूँ मैं यहाँ पे थोड़ा सा आप यहाँ पे ग्रिन फेनल या फिर मेंट लिफ्स कोई भी चॉप्ट करकर डाल सकते हैं एक टीज पासली हफ्स अगर आपके पास फ्रेश है तो फ्रेश डालें दो पिंच काली मिर्ज का पाउडर इसे कलरफूल बनाने के लिए हाफ टीज स्पून काश्मेरी लाल मिर्ज डाल रही हो यह ऑप्शनल है आपके पास जो भी फ्रेश लिफ्स है वो डालें क्योंकि फ्रेश लिफ्स से बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा और अब इसे बोड़ा हटकर है लेकिन आप इसे जरू ट्राइब करें मुझे बहुत पसंद आया था जीरो आयल की यह रेसिपी है प्रॉपर मिल है हेल्दी रेसिपी है कोई भी बना करके इजली खा सकता है तो आप इसे जरू ट्राइब करें और अपना फिट्बैक कमेंट बोक्स पर करें अब हम कैपसिकम को लेंगे और मिक्षर को फिल करेंगे लेकिन मिक्षर को पूरा फिल नहीं करें क्योंकि राइस कुक होने के बाद फूलता है इसलिए थोड़ी से जगर खाली रखेंगे तो दोस्तों आसी बहुत सारी बेतेरियो रेसिपीज मिलीगी आपको मेरे चै केक्तिन में या फिर बाउल में रखेंगे क्योंकि हमें इसे बेक करना है बाकी के कैपसिकम को भी हम भड़ लेंगे तो आप कैपसिकम के मुझ को बंद करने के लिए यहां पर टामाटर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं या फिर पोटैटो का भी इस्तिमाल कर सकते हैं या फिर लेना है एक गलास गरम पानी ध्यान रहे पानी का गर्म होना जरूरी है और इसमें डाला जाता है वन टेबल स्पून पोमेग्रेनेट सोर जो की मेरे पास नहीं है लेकिन हम यहां पे आधा नीबू डाल देंगे नीबू का रस दो पिंच नमक और दो पिंच ब्लैक पीपर डाल देंगे पोमेग्रेनेट सोर बहुत ही फेमस है टर्किस रेसिपीज में लेकिन अगर नहीं है तो आप उसके जगह पे नीबू का रस इस्तिमाग कर सकते हैं जो मैंने किया अब इसे मिक्स कर लेंगे और ये सॉल्यूशन को हम इसमें डाल देंगे डाल देने के बाद हमें इसे 220 डिग्री पे 30 मिनट के लिए बेक करना है लेकिन मीनवाइल 15 मिनट के बाद हम इसको दूसरी तरफ फिलिप कर देंगे ताकि ये दोनों तरफ से पके आप इसे कड़ाई में भी बना सकते हैं तो ये गया आवन में 30 मिट्स के बाद जीरो आयल की रेसिपी बन करता या रहा है यानि कि आपके टर्किस दुल्मार रेसिपी बन करता या रहा है आप इसे जरूर राए करें और प्लीज अपना फिल्बैक कामेंट बॉक्स में जर इसे खाने और इस भी पसंद रहे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू मेरे साथ हमेशा जूड़े रहने के लिए आप मुझे फॉलो कर सकतें इस्टाग्राम पर और फेस्बुक पर